ठीक है तो अगला टॉपिक है हमारा Reverse Loop. और Reverse Loop हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। अगर यही टेबल मुझे उल्टी प्रिंट करना हो तो मैं क्या करूँ? तो हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। ठीक, सबसे पहले तो मैं अगला प्रोग्राम बना लेता हूँ और समझता हूँ कि Reverse Loop कैसे चलती है। ठीक, पहले Reverse Loop समझेंगे और फिर आ जाएंगे इसी प्रोग्राम पे। ठीक, तो मैं कोई सा भी एक प्रोग्राम कॉपी कर लेता हूँ, यही वाला कॉपी कर लेता हूँ। कि मान लेता हूँ कि मान लेता हूँ कि यूजर ने एक नंबर बताया, यूजर ने एक नंबर बताया आपको टेन, और आप चाहते हैं print series from user input to one, मतलब example यूजर ने अगर टेन कहा तो आप चाहते हैं कि मैं पहले टेन प्रिंट करूं, फिर नाइन, फिर एट, फिर सेवन, फिर सिक्स, फिर फाइव, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन। आप चाहते हैं रिवर्स डायरेक्शन में प्रिंट करो। यही तो Reverse Loop हुई ना, नीचे से ऊपर जा रहा है तो ऊपर से नीचे आना है। हमने कहा ठीक है भैया, बंद करता हूँ सब और चलते हैं और देखते हैं कि क्या करना चाहिए इसके लिए। तो ये हमारा पहले का प्रोग्राम था। पहले तो इसको मैं चलाने जा रहा हूँ देखने के लिए क्या करता है ये। तो मैंने कहा Python seven enter up end point, मैंने कहा फाइव वन से लेके फोर तक प्रिंट कर दिया। तो मैंने यहाँ पे आके इज इक्वल टू लगा रहा हूँ पहले, क्योंकि हम जान रहे हैं इस बार हमें यूजर इनपुट को छोड़ना नहीं है। तो ये वाला प्रोग्राम बन गया वन से लेके फाइव तक। स्टार्टिंग पॉइंट वन दिया हुआ है हमने, end point user input five और बढ़ते जा रहे हैं, इंक्रीमेंट करते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। अब क्या करूं मैं? तो अब आपने कहा कि भाई जो ये स्टार्ट है, ये स्टार्ट कहाँ से होना है? असल में जो ये यूजर दे रहा है एंड पॉइंट, ये एंड पॉइंट नहीं है अब, अब स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट ये एन, ठीक। तो यानी कि ये जो स्टार्ट वन था ये नहीं रह गया, अब इसको हटा दो। स्टार्ट जो था वो अब जो यूजर देगा वो है, क्योंकि अब टेन से स्टार्ट होके वन तक जाए, ठीक, नीचे से ऊपर नहीं जा रहा, अब रिवर्स डायरेक्शन में आएंगे। तो सबसे पहले तो स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो गया, यहाँ भी ये भी चेंज हो गया, n comma dot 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 comma three comma two comma one, जहां से भी यूजर देगा वहां से लेकर के वन तक आएंगे, आखिरी नंबर वन करना है। I is equal to start, कोई दिक्कत नहीं है, आई तो स्टार्ट से शुरू होगा। अब मुद्दा क्या है, loop कब तक चलानी? तो ये पॉइंट देख रहा हूं मैं कि loop मुझे तब तक एग्जीक्यूट करनी है, तब तक एग्जीक्यूट करनी है जब तक कि आई वन, वन या वन से छोटा ना हो।
मतलब पहली चीज तो दिख रही है कि i is equal to equal to one हो रहा है, ये आखिरी loop है, इस बार एग्जीक्यूट करनी है, इस बार एग्जीक्यूट करनी है। तो ऐसे मान लो क्या कि जब तक कि आई बड़ा या बराबर है वन के, देखते हैं, जब तक आई बड़ा या बराबर है वन के, इस चीज को करके देख लेते हैं, है ना, प्रैक्टिस करके थोड़ा सा देख लेते हैं। क्या कहना चाह रहा हूं मैं, ये कह रहा हूं कि अगर यूजर ने मुझे नंबर दिया है टेन, ठीक, ये नंबर मैंने जहां रखा है उसका नाम है स्टार्ट, इस बॉक्स का नाम है स्टार्ट, और आई को मैंने यही नंबर दे दिया, तो जब भी यूजर कोई नंबर देगा तो मैं आई को यही नंबर असाइन कर दे रहा हूँ। मतलब जबरदस्ती की प्रोसेस है, बट ऐसे ही करेंगे, आगे जाकर के इसका बेनिफिट समझ। तो आई को भी सेम नंबर मिल रहा है तो आई के बॉक्स में भी कितना आ जाएगा, टेन आ गया, यहाँ आ गया ये, और अब आगे बढ़ गए, ठीक। कब तक अंदर आएंगे loop के, प्रिंट करेंगे टेन को, बट कब तक आप loop के अंदर आना चाहते हैं? आप तब तक loop के अंदर आना चाहते हैं जब तक कि आपकी आई की वैल्यू वन या वन से बड़ी। जब वन से छोटा हो जाएगा, जैसे you zero होगा, फिनिश, ठीक। तो मैंने कहा कि भैया जब तक ये आई की वैल्यू या तो वन से बड़ी हो या तो वन से बड़ी हो, टू थ्री फोर कुछ भी हो, नीचे आ रही है आ रही है आ रही है, जब तक बड़ी है वन से तब तक तो प्रिंट करो, जब वन हो जाए तो भी प्रिंट करो, बट अब जो ना वन से बड़ी है ना वन के बराबर है, मतलब जीरो हुई, खत्म, loop चलाना बंद करो। ये करना चाह रहा हूं, ठीक। चलिए देखते हैं। तो वाइल आई ग्रेटर और इक्वल टू वन, जब तक आई वन से बड़ा या बराबर है तब तक प्रिंट करो। और आई को क्या करना है, प्लस करना है या माइनस करना है। आई टेन था, नेक्स्ट नंबर आपको क्या चाहिए, इलेवन या नाइन, नाइन चाहिए मुझे। उसके बाद नेक्स्ट नंबर एट चाहिए, तो मुझे पता है हर बार माइनस वन करना है, हर बार माइनस वन करना है, इस बार प्लस नहीं करेंगे, प्लस करने से बढ़ जाएगा नंबर, ठीक। तो मैंने कहा ठीक है भैया, यहाँ प्लस की जगह मैंने माइनस लगा दिया। सिमिलरली ये इसका मतलब हुआ I is equal to I minus, ठीक। ये भी मैं यहाँ से कॉपी कर दे रहा हूँ, यहाँ लिख दे रहा हूँ, ठीक। बोथ आर सेम, दोनों सेम है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं। ये वाली फाइल भी मैं क्लोज कर देता हूँ, ठीक। तो Reverse Loop पे आ रहे हैं, देखते हैं कि कुछ काम चल रहा है, कहाँ तक पहुंचे हैं और उसके आगे क्या क्या करना है। मैंने कहा ten, ten nine eight seven six five four three two one, यानी कि काम हुआ हमारा। तो ये Reverse Loop का सिंटेक्स है। नेक्स्ट, टेबल को रिवर्स डायरेक्शन में प्रिंट करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि रिवर्स डायरेक्शन में टेबल प्रिंट हो।
Print table in reverse direction dot P Y. मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, नंबर्स तो मेरे पास ही हैं, मैं यही वाली loop कॉपी कर रहा हूँ। ठीक, ट्वेंटी से लेकर के ऐसे आएगा ये six four two for example. ठीक, यहाँ नोट कर लेता हूँ इसको, print table of any number in reverse direction. ठीक, किसी भी नंबर की टेबल रिवर्स डायरेक्शन में, तो किसी भी नंबर की जैसे ही कहा मैंने, तो ये स्टार्ट जो है, जब टेबल की बात हो रही है तो मुझे पता है कि इस बार रिवर्स डायरेक्शन में चाहिए, तो स्टार्ट कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। ठीक, एंड क्या होगा, हमको पता है एंड, एंड वन होगा, वन के आगे नहीं जाएगा एंड। ठीक, नंबर यूजर से पूछ लेते हैं, enter any number, number user से पूछ लेते हैं भैया नंबर बता दो किसके लिए टेबल प्रिंट कर। ठीक, ये स्टार्ट हो गया, I start से शुरू हो रहा है, आई के साथ हमको अब कुछ नहीं करना, हमको पता है टेन से लेके वन तक आएगा, चला करके देख लेते। Python eight, enter any number, फर्क नहीं पड़ता उस नंबर से, टेन से लेके वन तक आई चल रहा है, आई चल रहा है, हमको सिर्फ नंबर का मल्टीप्लीकेशन ही तो करना है। जब वन से लेके आई तक गया था तो टेबल प्रिंट हुई थी, टेन से लेके वन तक आएगा तो रिवर्स डायरेक्शन में टेबल प्रिंट हो जाएगी। या मैंने नम का मल्टीप्लीकेशन कर दिया, enter any number two, reverse direction में टेबल प्रिंट हो गई। तो बहुत ही आसान सी चीज है। आपने कहा फॉर्मेट भी लगा दो, फॉर्मेट भी लगा दो, मैंने कहा ठीक है, अब तो मैं सीख ही गया था। मैंने कहा num comma asterisk comma I comma is equal to comma num into I, I into num, num into I, कोई फर्क नहीं पड़ता है। Clear. Four tens of forty, four nines of thirty six and at the end four ones of four. Reverse direction में विथ फॉर्मेट टेबल प्रिंट हो रही है। ठीक, तो ये Reverse Loop है। सो अब हम आगे चलते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ।